बॉम्बी वेलवेट हुई बॉक्स आउवस पर बॉम जटका लगा अनुराग कश्यप को ऐसा कि अपैरेनेंटली वो अपना सूटकेस उठाकर रवाना होने वाले हैं फर पैरिस क्योंकि अब शायद अनुराग को इंडियन फिल्म इंडस्ट्री में नहीं करना काम और बनानी है फिल्मे फॉर दी इंटरनाशनल सिनिमा जी हां, खबरों की माने तो अनुराग बंबे वेल्वेट के फेलियर से इतने ज्यादा अपसेट हैं कि उन्होंने डिसाइट कर लिया है कि वो अब पैरिस शिफ्ट हो जाएंगे और वहीं फिल्मे बनाएंगे अनुराग विस कोटेद, अनुराग एक फिल्म में एक डिफरेंट जॉनर को बिलॉंग करती हैं और CBFC के नए रूल से उनकी सेंसिबिलिटीस बिल्कुल मैच नहीं होती अनुराग ने अपारेंटली एक फ्टूडी अपार्टमें भी वहां ले लिया है और वो इसी महीने वहां चले जाएंगे वैसे पूरे मामले में गौर करने वाली बात ये भी है लिए प्सक्राइब का लिए प्सक्राइब अनुराग बासू रीमा काथ्ती है अनुराग बासू और रिमा काथी एफ बीन does not need his failure in Bombay Velvet. The two filmmakers are obviously worried की रंबीर केस failure काच सर कहीं उनकी फ्ल्म पर ना दिखे And that's why they tweet and saying Agreed! Bombay Velvet is not flawless and so is all my movies Failed to understand the synonymism of cinegoers, seen worse movies crossing 100 crore Reema Kakhti writes So many flawed reviews are commenting on the flaws of Bombay Velvet's screenplay Get half a page right before saying someone else got 120 wrong Well, हम Anurag को यही कहना चाहेंगे That definitely a bad movie is not the problem Maybe problem है Anurag का attitude जिसके वजह से वो criticism को कई बार positively नहीं ले पाते और शाहिद इसलिए वो कई बार arrogant भी नजर आते हैं And maybe that's the reason की कई अच्छी फिल्म में इंडस्ट्री को देने के बाद एक flop की वजह से अनurag ने इंडस्ट्री को छोड़ देने का extreme decision ले लिया है Bureau Report, Zoom, Mumbai